भारतीय जनता पार्टी महाराष्ट्र में बेहद कमजोर स्थिति में है। भले ही महाराष्ट्र में उसकी सरकार है, देवेंद्र फडणवीस उप मुख्यमंत्री हैं, लेकिन भाजपा की स्थिति बड़ी नाजुक है। लोकसभा चुनाव में भाजपा ने बेहद खराब प्रदर्शन किया और अब भाजपा तैयारी कर रही है महाराष्ट्र में 150 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने की, बाकी सीटें अपने सहयोगियों को देने की। और लड़ाई यहीं पर आकर बड़ी हो जाती है दोस्तों, क्योंकि Eknath Shinde ने 100 विधानसभा सीटों का चयन कर लिया है और Eknath Shinde का यह पक्का इरादा है कि इन 100 सीटों पर वो अपने प्रत्याशी उतारेंगे। अब ऐसा क्यों? दरअसल 2019 में शिवसेना जो बटी नहीं थी, जो अविभाजित थी, उसने 65 विधानसभा सीटों पर जीत दर्ज की और तकरीबन 56 विधानसभा सीटों पर दूसरे नंबर पर रही। और इसीलिए Eknath Shinde 100 विधानसभा सीटों पर दावा ठोकने की तैयारी कर रहे हैं। इन विधानसभा सीटों से अपने कार्यकर्ताओं से फीडबैक भी ले रहे हैं। उधर अजीत पवार हैं जो 80 से 90 सीटों पर प्रत्याशी उतारना चाहते हैं। कई बार वो अपनी बात रख चुके हैं। हाल ही में अमित शाह से मुलाकात करके भी आए थे। भाजपा के लिए इन दोनों की इन मांगों को पूरा करना नामुमकिन सा है। वो इसलिए क्योंकि भाजपा 150 सीटों पर खुद चुनाव लड़ना चाहती है। महाराष्ट्र में विधानसभा की 288 सीटें हैं। ऐसे में हर किसी को संतुष्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि कतार में रामदास अठावले भी हैं, राज ठाकरे भी हैं और भाजपा खुद 150 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है। अब दोस्तों एक एक करके इसको समझने की कोशिश करते हैं। Eknath Shinde 100 सीटों पर प्रत्याशी उतारने का मन बना चुके हैं। Eknath Shinde मौजूदा मुख्यमंत्री हैं और उनका यह कहना है कि वो इन 100 सीटों पर प्रत्याशी जरूर उतारेंगे। आपको याद होगा जब narendra modi की सरकार में मंत्रिमंडल बना, narendra modi 3.0 यानी 2024 में, तब Eknath Shinde नाराज हुए। उन्होंने अपनी नाराजगी जाहिर की और यह कहा कि 400 पार सीटों का जो नारा था वो नुकसान कर गया। और अब अजीत पवार तो एक खुलासा भी कर रहे हैं। कई न्यूज़ वेबसाइट्स पर यह खबर सामने आई है कि अजीत पवार ने यह कहा कि जब एनसीपी टूटा नहीं था और नई रणनीति बन रही थी तो इसके लिए महायुति में शामिल होने के लिए अजीत पवार 10 बार मुंबई से दिल्ली गए। नाम बदलकर कोड नेम से AA उनका कोड नेम था और इसी कोड नेम से उन्होंने ट्रैवलिंग की। फ्लाइट में वो मास्क और टोपी लगाकर बैठते थे ताकि लोग उनको पहचान ना सकें। सवाल दोस्तों ये है कि आखिर चुनाव से 2 महीने पहले इस तरह का खुलासा आखिर क्यों हो रहा है? क्या अजीत पवार भारतीय जनता पार्टी पर, narendra modi पर, अमित शाह पर एक दबाव बनाना चाहते हैं? वो इस तरह का दबाव बनाना चाहते हैं कि अगर उनकी बात ना मानी गई तो वो कुछ और खुलासे भी कर सकते हैं।
अब खबर यह भी है कि sharad pawar के अपमान के बाद से अमित शाह ने जिस तरह से sharad pawar पर भ्रष्टाचारी होने का आरोप लगाया, उससे भी अजीत पवार नाराज हैं। उधर अजीत पवार की पार्टी में भी भगदड़ मची हुई है। अजीत पवार चाचा sharad pawar की शरण में जाने की कोशिश भी कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के लिए यह बड़ी टेंशन है। अब दोस्तों, अगर अजीत पवार और eknath shinde दोनों अपनी अलग अलग राह पकड़ लेते हैं, भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ देते हैं, तो महाराष्ट्र में बीजेपी अकेले पड़ जाएगी। भले ही बीजेपी ने यह सर्वे करवा लिया हो कि महाराष्ट्र में अकेले चुनाव लड़ने में उसका कितना फायदा है और कितना नुकसान है, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि अगर eknath shinde और अजीत पवार ये दोनों महायुति गठबंधन से अलग हो जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के लिए लोकसभा चुनाव से भी ज्यादा बुरी स्थिति हो सकती है। यानी भारतीय जनता पार्टी इन दोनों को साथ तो रखना चाहती है, लेकिन अपनी शर्तों पर। उधर eknath shinde हैं जो 100 सीटों से कम पर मानने को तैयार नहीं, अजीत पवार 80 से 90 सीटें मांग रहे हैं। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, eknath shinde मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, अजीत पवार मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं। यानी एक ही गठबंधन में तीन तीन शख्स मुख्यमंत्री बनने की इच्छा रखते हैं। अब narendra modi, अमित शाह, जेपी नड्डा, eknath shinde, देवेंद्र फडणवीस और महायुति गठबंधन के जितने नेता हैं वो इस स्थिति से कैसे निपटेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। उधर नीतीश कुमार भी महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग में narendra modi और अमित शाह से जेडीयू के लिए सीटें चाहते हैं। राज ठाकरे भी हैं, रामदास अठावले भी हैं। अब हर किसी को संतुष्ट कर पाना बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन बात यह भी सच है कि अगर अजीत पवार और eknath shinde चले गए तब तो भाजपा की स्थिति और खराब हो जाएगी। अब ऐसी तमाम स्थितियों से निपटना narendra modi और अमित शाह के लिए दरअसल एक बड़ी चुनौती है। eknath shinde और अजीत पवार दोनों भयंकर नाराज बताए जा रहे हैं और अगर आने वाले वक्त में जल्द से जल्द ये सीट शेयरिंग न की गई तो दोस्तों महाराष्ट्र में महायुति गठबंधन किसी भी दिन किसी भी पल टूट सकता है।